हेलो फ्रेंड्स, आज हम अपना नेक्स्ट टॉपिक करेंगे endocrine system which consist of variety of glands. ठीक है, तो चलो अब हम इसको स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आ गया endocrine system. क्या होता है ये? एक सिस्टम होता, इसको आप पूरा खुद से पढ़ लेना, मैं शॉर्टकट बताती जाऊंगी सिर्फ। इस सिस्टम ऑफ कम्युनिकेशन, ये क्या होता है? एक सिस्टम होता है कम्युनिकेशन का हमारी बॉडी के अंदर, जो किससे बना होता है? बहुत सारे ग्लैंड्स होते हैं जो सिक्रीट करते हैं Harmones को डायरेक्टली ब्लड स्टेम में। ठीक है, और Harmones क्या होते हैं जो कि सिक्रीट कौन करता है? endocrine gland, और ये रेगुलेट करते हैं wide range of body processes. ठीक है, अब देखो दो वर्ड्स हैं, इसमें कभी कभी कंफ्यूजन हो जाती है, न्यूरो Harmones एंड न्यूरो ट्रांसमीटर। अब देखो जो न्यूरो ट्रांसमीटर हैं ये क्या हैं? केमिकल्स होते हैं जो कि न्यूरॉन रिलीज़ करते हैं, न्यूरॉन जिनको रिलीज़ करते हैं और इन्फॉर्मेशन को वो कैरी करते हैं, बट कहाँ पे? स्नैप्सिस में। ठीक है, और जो न्यू जो न्यूरो हार्मोन है ये क्या है? Hormone that interact with and affect the nervous system. ये भी नर्वस सिस्टम को नर्वस नर्वस सिस्टम को इफेक्ट करते हैं। Influence influence neural activity like neurotransmitter, और ये भी इन्फ्लुएंस करते हैं न्यूरल एक्टिविटी को कि, किसकी तरह? न्यूरोट्रांसमीटर्स की तरह। रिलीज इनटू सर्कुलेटरी सिस्टम। ठीक है, इनका यही डिफरेंस है, ये स्नैप्सिस में रिलीज़ होते हैं और ये सर्कुलेटरी सिस्टम है। और इनका जो इफेक्ट होता है वो ज़्यादा देर के लिए ज़्यादा देर के लिए होता है और बड़ा स्लो होता है और ज़्यादा डिस्टेंस से हो सकता है। ठीक है, अब देखो, अब सबसे पहले आ गया हमारा pituitary gland. अब पहले मैं आपको एक डायग्राम दिखा देती हूँ, ये रहा। देखो कभी कभी अरेंज करने के लिए पूछ लेते हैं कि अरेंज करो, ये अलग अलग डायरेक्शन दे देंगे कि आ, मतलब डाउन से अपवर्ड या अपवर्ड से डाउनवर्ड। सबसे पहले आ गया आपका Pineal ग्लैंड, फिर pituitary gland, फिर Parathyroid, फिर Thyroid, फिर thymus, adrenal gland, pancreas, ovaries and testis. ठीक है, ये आपका क्या है, एक पैटर्न है। ठीक है, इसको याद रख लेना। अब आ गया, अब देखो सबसे पहले क्या होता है, जो थैलेमस, जो हिपोथैलेमस होता है ना, वो ब्रेन का पार्ट है, lower central part of brain. किसको लिंक करता है वो? endocrine system को और ब्रेन को लिंक करता है। जब मैंने आपको ब्रेन के बारे में पढ़ाया था तब बताया था कि हिपोथैलेमस क्या करता है, बहुत सारे Harmones को रिलीज़ करता है, और ये किसके साथ कनेक्ट होता है, बहुत सारे Harmones को रिलीज़ करता है ये। ठीक है, जो कि हमारे बॉडी के फंक्शंस को रेगुलेट करते हैं। अब आ गया, अब मैं आपको इधर एक डायग्राम बता देती हूँ कि कौन सा कहाँ पे। अब देखो ये रहा आपका हिपोथैलेमस, ये पार्ट है ना ब्रेन का, और ये रहा आपका pituitary gland. इधर से रिलीज़ होते हैं, मतलब इधर से जो रिलीज़ होते हैं उसके फंक्शन को कौन कंट्रोल करता है, हिपोथैलेमस करता है। अब एक चीज़ और बतानी थी, ये भी बता देती हूँ। अब देखो एक एक बारी क्वेश्चन आया था ट्रॉपिक Harmones. ट्रॉपिक Harmones कौन से होते हैं ना, Are Harmones that have, जिनका दूसरे endocrine gland होते हैं और वो डायरेक्ट मतलब उनको टारगेट नहीं करते हैं बट दूसरे के थ्रू उसको टारगेट करते हैं। मोस्ट ट्रॉपिक हार्मोन, और ये सबसे ज़्यादा जो मतलब मोस्टली जो ट्रॉपिक Harmones होते हैं वो कहाँ से सेक्रीट होते हैं, एंटीरियर Pituitary से। अब देखो ये रहा आपका एंटीरियर Pituitary gland, ठीक है, ये आ गया आपका टारगेट एंडोक्राइन, ये इस पे टारगेट करेगा बट मेन टारगेट कौन होगा, ये ये इस पे करेगा, फिर जो इधर से रिलीज होगा वो क्या करेगा, इस पे टारगेट करेगा, ठीक है। ये रही डायग्राम, इसको समझ लेना एक बारी। अब होता कैसे है रिलीज वो भी बता देती हूँ। देखो इधर शॉर्टकट है, हिप्पोथैलेमस रिलीज़ करेगा सी आर एच को, ठीक है। ये मैं बताती हूँ सी आर एच क्या है जब मैं इसका पढ़ाऊँगी आपको, ठीक है। ये इधर से किस पे अटैक करेगा, Pituitary gland पे, इधर से रिलीज़ हुआ, इस पे अटैक किया, फिर ये इधर से कहाँ जाएगा, एंटीरियर Pituitary से कहाँ जा रहा है, इस पे। ये क्या हो रहा है रिलीज आपका ACTH. ये किस पे अटैक करेगा फिर, Adrenal gland पे, और ये क्या करेगा रिलीज, cortisol. ये एक प्रोसेस है। देखो हिपोथैलेमस से Pituitary, Pituitary से ACTH रिलीज हो रहा है, Adrenal gland पे अटैक हो रहा है, cortisol रिलीज हो रहा है, ठीक है। अब ये कुछ Harmones हैं, इनको आप देख लेना फिर, क्योंकि अब मैं इसको रिपीट नहीं करूँगी। ये जो एंटीरियर Pituitary रिलीज़ करता है, टी एस एच, इसका ये पढ़ लेना किसके लिए है, ACTH ये किसके लिए है, और एल एच ये किसके लिए है, और एफ एस एच ये किसके लिए है, ठीक है। ये ऐसे एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन थी जो मैंने आपको दे दी। अब आ गया मेन टॉपिक पे आते हैं अपने, ये रहा, ठीक है। अब आ गया Pituitary gland. इसको हम क्या बोलते हैं, ये एक मास्टर ग्लैंड है बॉडी का। क्यों बोलते हैं इसको मा-, मास्टर ग्लैंड? क्योंकि ये सिक्रीट करता है Harmones जो रिस्पॉन्सिबल होते हैं किसके लिए, सेक्सुअल डेवलपमेंट के लिए, govern the function of sexual gland, help control body function, basic body function जैसे कि आपका मेटाबॉलिज्म वगैरह आ गया, वो कौन कंट्रोल करता है, Pituitary gland. और ये क्या करता है, release control, release control and regulate the action of other endocrine gland. ये क्या करता है, रिलीज करता है, कंट्रोल करता है और रेगुलेट क्या करता है, जो बाकी endocrine gland होते हैं उनके फंक्शंस को। अब ये है इसके दो मेन पार्ट, दो मेन पार्ट्स में इसको डिवाइड किया है, पोस्टीरियर Pituitary और एंटीरियर Pituitary, ठीक है। और फिर आ गया जो पोस्टीरियर Pituitary है, ये क्या करता है, release hormones that regulate reabsorption of water by the kidney in female, ठीक है। ये क्या करता है, रिलीज करता है हार्मोन को जो क्या, अ, रेगुलेट करते हैं आपके रीएब्जॉर्प्शन किसका, वाटर को, जो रीएब्जॉर्प्शन करता है वाटर की, ठीक है, किडनी में, बाय द किडनी मतलब। और फीमेल्स में क्या होता है, ये production and release of milk, कौन रिस्पॉन्सिबल है, पोस्टीरियर Pituitary. बट इसमें से कौन सा जो, अ, रिलीज हो रहा है हार्मोन, वो क्या है, प्रोलैक्टिन। प्रोलैक्टिन की वजह से जो फीमेल्स में क्या होती है, मिल्क प्रोडक्शन होती है, ठीक है। आ सकता है क्वेश्चन, ध्यान रखना। नेक्स्ट आ गया आपका Adrenal Pituitary. Adrenal Pituitary क्या आ गया, देखो, release hormone that regulate the activity of other endocrine gland.
ये क्या करता है, रिलीज़ करता है Harmones को, जो कि क्या करते हैं, रेगुलेट करते हैं एक्टिविटी बाकी endocrine ग्लैंड्स की। अब देखो इसमें से सिंपल क्वेश्चन कैसे आता है। लास्ट टाइम क्वेश्चन आया था ACTH कहाँ से रिलीज़ होता है, सीधा पूछा था pituitary gland, anterior pituitary, posterior pituitary या Pineal ग्लैंड। तो आपको पता है अगर pituitary gland है बट ये नहीं पता है कि एंटीरियर है कि पोस्टीरियर, तो गलत हो जाएगा। तो ACTH कहाँ से रिलीज़ होगा, एंटीरियर pituitary से। और ये क्या है, ट्रॉपिक हार्मोन है हमारा, ठीक है। और ये रहा नेक्स्ट अब टॉपिक, ठीक है। और नेक्स्ट आ गया आपका Pineal ग्लैंड। ये कहाँ होता है, ब्रेन में होता है। क्या रिलीज़ करता है, मेलाटोनिन, जो रेगुलेट करता है हमारे स्लीप पैटर्न को, इसको हम कार्डिक रिदम भी बोलते हैं। नेक्स्ट आ गया Thyroid, ये क्या रिलीज़ करता है, थायरॉक्सिन। फिर आगे रिप्रोडक्टिव ग्लैंड। ये सिंपल क्या होता है, कभी-कभी मैच द फॉलोइंग में इनका सिंपल सा पूछ लेते हैं, साइड हाथ में आपको ग्लैंड दे देंगे और इस साइड आपको Harmones दे देंगे और मैच करने के लिए बोल देंगे। और इसमें से क्वेश्चन आते ही आते हैं, आप लास्ट ईयर के क्वेश्चन पेपर भी उठा के देख सकते हो। अब क्या आगे रिप्रोडक्टिव ग्लैंड्स, इसमें क्या आगे गोनाड्स, ठीक है। अब जो मेल गोनाड्स हैं उनको क्या बोलते हैं, टेस्टिस, और फीमेल्स को क्या बोलते हैं, ओवरीज। और जो टेस्टिस हैं ये क्या रिलीज़ करते हैं, एंड्रोजन, और जो ओवरीज हैं ये क्या रिलीज करती हैं, एस्ट्रोजन एंड प्रो प्रोजेस्टेरोन, ठीक है। और अगर एक्सेस लेवल हो जाए एंड्रोजन का, अगर फीमेल, तो क्या हो, इससे क्या हो जाता है कि जो गर्ल्स हैं उनमें मेल करैक्टरिस्टिक्स बढ़ जाते हैं और जो बॉयज़ हैं उनमें प्यूबर्टी ज़्यादा जल्दी आ जाती है, ठीक है। अब नेक्स्ट आ गया आपका Pancreas. Pancreas क्या करती हैं, दो एंटागोनिस्ट हार्मोन रिलीज करती हैं। अब देखो ये भी एक क्वेश्चन बनता है इधर से कि एंटागोनिस्ट क्या होते हैं, जो क्या करते हैं, एंटागोनिस्ट और एगोनिस्ट दो आपके ये होते हैं, मतलब दो कंसेप्ट हैं ये। जो एगोनिस्ट होता है ना वो क्या करता है, मिमिक करता है किसी भी न्यूरोट्रांसमीटर के इफेक्ट को, ठीक है। और जो एंटागोनिस्ट होता है वो क्या करता है, उसके इफेक्ट को ब्लॉक कर देता है। रोकने के लिए हम क्या यूज़ करते हैं, एंटागोनिस्ट, एगोनिस्ट। किसी चीज़ को अगर मतलब ज़्यादा जल्दी करना हो, मिमिक करना हो, तो वो क्या हो गया, एगोनिस्ट। सबसे पहले आ गया इंसुलिन और सेकंड आ गया आपका ग्लाइकोजन। इंसुलिन क्या कौन प्रोड्यूस करता है, बीटा सेल रिलीज करते हैं, अल्फा सेल रिलीज करते हैं आपके glycogen. Help the body supply with, ये क्या करता है, हेल्प करता है क्या, स्टोरेज ऑफ एनर्जी के लिए, कौन, इंसुलिन। रिड्यूस करता है ब्लड शुगर ग्लूकोज लेवल को, और ये क्या करता है, इंक्रीज करता है ब्लड शुगर ग्लूकोज लेवल को, ठीक है। ये सिंपल आपका थोड़ा सा कंसेप्ट था। अब नेक्स्ट आ गया जिसमें से बहुत सारे क्वेश्चन आते ही आते हैं, वो क्या आ गया आपका Adrenal ग्लैंड। अब देखो Adrenal ग्लैंड में जो एड्रेनलिन और norepinephrine है, ये क्या है आपके हार, ये न्यूरोट्रांसमीटर भी, हम इनको न्यूरोट्रांसमीटर्स में भी पढ़ते हैं, ठीक है। और ये क्या करता है, जो Adrenal ग्लैंड है ये टू पार्ट्स में डिवाइड है, कॉट Adrenal कॉर्टेक्स जिसको हम क्या बोलते हैं उसकी आउटर लेयर, और इनर लेयर आ गया आपका मेड्यूला। जो कॉर्टेक्स है वो क्या रिलीज़ करती है, cortisol, और जो मेड्यूला है वो क्या रिलीज़ कर रहा है, एड्रेनलिन एंड norepinephrine.
और जो एड्रेनालिन है इसको हम epinephrine भी बोलते हैं, और जो norepinephrine है इसको नॉर एड्रेनालिन भी बोलते हैं, ठीक है। एड्रेनालिन को आप बोलते हो fight and flight hormone. Along with the increase in heart, uh, along with the increase in heart rate, adrenaline also give you, ठीक है, uh, give you a, ये क्या लिखा है मैंने, also give you sort of energy, uh, which you might need to run away from a danger situation, ठीक है। ये क्या करता है, आपकी हार्ट बीट को इंक्रीज़ करता है और आपको एनर्जी प्रोड्यूस करता है कि जिसकी वजह से आप डेंजर सिचुएशन से भाग सको या मतलब फाइट कर सको, इसलिए इसको हम क्या बोलते हैं, फाइट एंड फ्लाइट हार्मोन। और नेक्स्ट आ गया आपका, ये दोनों कौन प्रोड्यूस करता है, Adrenal मेड्यूला, ठीक है। ये क्या आ गया, from adrenal gland and brain से रिलीज होता है। Arouse, arousal like adrenaline when you store, ये भी कब, ये भी कब अराउज होता है, जब क्या होता है, एड्रेनालिन की तरह ही होता है, जब क्या होता है आप, when you, when you stressed you become more awake और अवेयर। जब आप स्ट्रेस्ड होते हो तो क्या होता है, आप ज़्यादा अवेयर हो जाते हो, ठीक है। फिर आ गया आपका cortisol. अब देखो ये जो दो हैं इनको मैं आपको न्यूरोट्रांसमीटर में पूरा अच्छे से पढ़ा दूंगी। ये मैंने इधर सिर्फ इसका जस्ट पार्ट दिया था कि आपको पता लगे कि ये Adrenal gland इनको रिलीज़ करता है। अब देखो जो cortisol है ये कहाँ से प्रोड्यूस होता है, Adrenal gland से, बट उसके आउटर लेयर से जो कि Adrenal कॉर्टेक्स है। और ये स्टीरॉयड हार्मोन है, स्टीरॉयड हार्मोन मतलब स्ट्रेस हार्मोन। अब ये कैसे कैसे प्रोड्यूस होता है, सबसे पहले पार्ट ऑफ द ब्रेन जो एमिगार्डला है वो क्या करता है, हैज़ रिकॉग्नाइज ए थ्रेट। ये किसके लिए होता है, इमोशंस के लिए रिस्पॉन्सिबल है ये पार्ट। ये क्या करेगा, रिकॉग्नाइज करेगा थ्रेट को। फिर ये सेंड करेगा मैसेज किसको, हिपोथैलेमस को, ठीक है। हिपोथैलेमस क्या रिलीज करेगा, corticotrophin releasing hormone, C R H कौन रिलीज करता है, हिपोथैलेमस। और ये कहाँ जाएगा, ये बोलेगा pituitary gland के पास जाएगा और उसको जाके बताएगा कि मतलब स्ट्रेस, मतलब ये सबसे पहले आ गया एमिगार्डला, वो भेजेगा मैसेज हिपोथैलेमस को, हिपोथैलेमस रिलीज करेगा सी आर एच हार्मोन को आपको, और ये टेल करेगा किसको, बोलेगा ये pituitary gland को। Pituitary कौन सा, देखो अब हमने पहले पढ़ा था कि जो एंटीरियर Pituitary है ACTH वहाँ से रिलीज़ हो रहा है, ये रहा देखो एंटीरियर Pituitary को बोलेगा, फ्रंट Pituitary मतलब वहाँ से क्या रिलीज़ होगा, ACTH हार्मोन। और फिर क्या होगा, ये किस पे अटैक करेगा जाके, Adrenal gland पे, और वहाँ से क्या रिलीज़ होगा, cortisol. अब ये क्या था, cortisol का प्रोसेस था, एमिगार्डला, फिर उसका बाद हिपोथैलेमस, सी आर एच हार्मोन, फिर ACTH, बट कहाँ से रिलीज़ होगा, एंटीरियर Pituitary से, फिर cortisol रिलीज़ हो जाएगा। ये जो cortisol है ये क्या है, जब इसका लेवल बहुत ज़्यादा हाई हो जाता है, ऐसे ये क्या करता है, आपके मूड को मतलब स्ट्रेस को मेंटेन रखता है। बट जब इसका लेवल बहुत ज़्यादा हाई हो जाता है तो क्या हो जाता है, ये हार्मोन आपको ज़्यादा हार्म करता है एज़ कंपेयर टू कि जितनी ये आपकी हेल्प करता है, ठीक है। ये रहा, ये इसका कंसेप्ट था, इसको अच्छे से पढ़ लेना, इसमें से क्वेश्चन आता ही आता है।
अब आ गया when adrenal gland don't produce enough hormone. जब अब देखो क्या क्या डिसऑर्डर हो सकते हैं जब Adrenal gland ज़्यादा इनफ मतलब हार्मोन प्रोड्यूस नहीं कर सकता है, Adrenal इनसफिशिएंसी होती है, तो क्या होता है आपका एडिसन डिजीज़ होती है। और कंटीजेंटल एडिन Adrenal हाइपो हाइपरप्लासिया, ये क्या है आपका, ये आपका जेनेटिक डिसऑर्डर है, किसकी वजह से, जो Adrenal इनसफिशिएंसी की वजह से। और अगर एक्सेस ऑफ cortisol हो जाएगा तो कशिंग सिंड्रोम होगा, इसमें क्या होता है एक्सेसिव वेट गेन हो जाता है maximum upper part of body में, ठीक है। फिर आ गया Adrenal कॉर्टेक्स है जो वो सिक्रीट करता है six steroid that are released by the gonads, ठीक है, ये भी याद रखना। अब देखो जो ACTH है ये आपका कौन रिलीज कर रहा था, एंटीरियर Pituitary. अब जो ADH है इनके ये याद रखना, इससे कंफ्यूज नहीं हो जाना ए बी सी ये इसके चक्कर में, नाम पूरा पढ़ लेना, कभी कभी ये पूछ के सीधी फुल फॉर्म पूछ लेंगे कि क्या है। अब आ गया ADH anti diuretic hormone, ये क्या करता है, ये एक्ट करता है किडनी पे और क्या करता है, मेंटेन करता है ब्लड शुगर लेवल को। और मैंने बताया था जो आपका क्या है पोस्टीरियर Pituitary है, Pituitary ग्लैंड में बताया था कि वो क्या करते हैं किडनी पे, मतलब एक्ट करते हैं किडनी पे और वाटर को जो हमारा मेंटेन करते हैं वाटर बैलेंस, ठीक है, हमारी बॉडी में, यानी कि कंट्रोल करते हैं यूरिनेशन को, ठीक है। अब ये कुछ कुछ अगर आप इसको कनेक्ट करोगे डायबिटीज़ से और अगर सर्च करके देखोगे तो आपको पता लग जाएगा कि डायबिटीज़ किस वजह से होती है। फिर आ गया ये क्या मेड बाय, इसको कौन बनाता है, हिपोथैलेमस बनाता है ब्रेन में। फिर स्टोर कहाँ होता है ये, पोस्टीरियर Pituitary में, ठीक है। ये रहा, ये आपका कंसेप्ट था और ये था आपके सारे Major Harmones थे, मैंने इनका आपको कंप्लीट करा दिया। अब अगर आप ये कहीं और से भी नहीं पढ़ोगे तो भी आपका बड़ा अच्छे से ये सारा कवर ही है। अब test testosterone high level of blood stem is accompanied by aggressiveness. अब ये कुछ एक्स्ट्रा इनको आप रहने दो, बट ये जो भी था। अब एक कंसेप्ट और करवा देती हूँ इसके साथ, टाइम है। अब देखो ये रहा ब्रेन। मैंने आपको पहले ही बोला था अगर आपको बायोलॉजिकल बेस पढ़ना है तो सबसे पहले आपको डायग्राम बना के अपने कंसेप्ट पूरे क्लियर करने होंगे, पता होना चाहिए कौन सा पार्ट कौन सी डायरेक्शन है, तभी आपके ये कंसेप्ट क्लियर होंगे। अगर आप ऐसे रट्टा लगाओगे कि जो थैलेमस और हिपोथैलेमस है ये कहाँ पे आता है या ऐसे डायरेक्शन है, तो फिर कभी क्लियर नहीं हो सकता है, ठीक है। जैसे ये रहा। अब देखो सिंपल क्वेश्चन आता है कि teleencephalon, diencephalon, meso met myelencephalon, इनको अप से लेके डाउन तक अरेंज करें, डाउन से अप करें, ठीक है, इस तरीके का। अब देखो सबसे पहले क्या आ जाएगा आपका teleencephalon, फिर डाई, सीधा याद रखना tele di meso met my, ठीक है। ये किसकी किसकी सीरीज है, सिर्फ ये रखना tele di meso met my. अब ये मेस मेट माई याद नहीं रखते हैं तो ऐसे भी याद रख सकते हो कि एस पहले आता है, फिर टी आता है, फिर वाई आता है, ठीक है। मैंने ऐसे याद किए थे ये, बट अब मुझे ऐसे भी आ जाते हैं। जब एक बार आप ऐसे याद कर लोगे, जब एक दो बार रिवाइज करोगे तो ऐसे भी आपका क्लियर हो जाएगा। अब जो teleencephalon है वो क्या है आपका सेरिब्रल हेमिस्फीयर, और जो डाईएनसेफेलॉन है उसमें आता है आपका थैलेमस एंड हिपोथैलेमस, और जो मेस मेसेंसीफेलॉन है उसमें मिड ब्रेन आता है और मैट में आता है पॉन्स एंड सेरिबेलम और माइएनसीफेलॉन में आता है मेड्यूला ओब्लांगेटा ओब्लांगेटा, ठीक है। ये आ गया आपके इसमें ये, ठीक है, कौन कौन सा पार्ट किसमें आता है। अब एक चीज़ और, कहीं कहीं आपको बोलेंगे रोमेंसी, अरे अच्छा, रोमबेंसीफेलॉन और प्रोसेंसीफेलॉन, ठीक है। अब कभी कभी लगता है यार ये क्या है कि ये अलग से दे दिया, ये अलग से दे दिया है, तो इसलिए मैंने ये इधर एक बिल्कुल शॉर्टकट किया। अब जो आपका टेली और डाईएनसीफेलॉन है वो किस में आता है, प्रोएनसीफेलॉन में, और जो मैट और माईएनसीफेलॉन है वो क्या आता है, रोमेंसीफेलॉन में, रोपेंसीफेलॉन, ठीक है। और ये जो मेसेंसीफेलॉन है ये अलग ही है। अब इधर देख लो, ये आपका आपका डाईएनसीफेलॉन, थैलेमस एंड हिपोथैलेमस, और ये रहा आपका। इस डायग्राम को एक बार अच्छे से देख लेना, इधर से नहीं देखनी होगी तो कहीं और से देख लेना जहाँ से आप पढ़ रहे हो, ठीक है। ये लो, अगर इसको भी अगर आप पढ़ना चाहते हो तो मैं जो क्रैंटियम बोन्स होती हैं वो क्या होती हैं, उनको क्या बोलते हैं, neurocranium. Upper part of the upper back part of the four, ये जो हमारे मतलब जो फो ये कौन सी ब्रेन होती हैं जो हमारे मतलब ये कौन सी बोन्स है जो हमारे ब्रेन को कवर करती हैं। इसमें क्या आ गई आपकी, ये एट होती हैं। इसमें क्या आ गई, देख लो, पढ़ लो इसको। दो टेम्परल होती हैं, दो पेरेंटल होती हैं, ऑसिपिटल है तीन, फ्रंटल है तीन ही है, सॉरी ये इसका सीरीज़ नंबर दिया मैंने, ठीक है। ये मैंने आपको बाकी करवाया ही था, चलो ठीक है। अब नेक्स्ट हम अपना कवर करेंगे, आ, कल ही डाल दूंगी शायद से मैं वीडियो न्यूरोट्रांसमीटर, तो जो भी इंपॉर्टेंट न्यूरोट्रांसमीटर हैं वो बता दूंगी। अगर आप उधर से पढ़ोगे तो आपको कहीं और से पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि ये मेरे खुद के बिल्कुल कंक्लूड किए हुए नोट्स हैं। अगर आपको कुछ और एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन पता है या कुछ मैंने गलत बोला है तो आप कमेंट करके बोल सकते हो। बाकी अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर भी करें। Thank you.